हेलो स्टूडेंट्स, मेरे चैनल LFD hindi tutorial में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कक्षा 12 में हिंदी व्याकरण के पद परिचय और पारिभाषिक शब्दावली, इनसे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। इन प्रश्नों को पढ़ाने से पहले मैं आप सभी से कहना चाहूँगी कि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मेरे आने वाले हर नए वीडियो का लाभ सबसे पहले आपको मिल सके। आइए अब हम पढ़ते हैं पद परिचय से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। पहला प्रश्न है, सकर्मक क्रिया किसे कहते हैं? उदाहरण सहित समझाइए। इसका उत्तर इस प्रकार से है, जिस क्रिया का फल कर्ता पर ना पड़कर कर्म पर पड़ता है, अर्थात जिस क्रिया में कर्म होता है उसे सकर्मक क्रिया कहते हैं। वाक्य में कर्म का होना आवश्यक है, यदि वाक्य में कर्म है तो वही सकर्मक क्रिया है। जैसे नीचे मैंने एक वाक्य लिखा हुआ है, मीना गाना गाती है। इस वाक्य में मीरा का कर्म है गाना गाना, तो इस वाक्य में कर्म दिया गया है तथा साथ ही क्रिया का फल कर्म पर भी पड़ रहा है, अतः यहाँ पर सकर्मक क्रिया है। प्रश्न नंबर दो, सकर्मक क्रिया तथा अकर्मक क्रिया में अंतर स्पष्ट कीजिए। इसका उत्तर इस प्रकार से है, सकर्मक क्रिया के नाम से ही स्पष्ट हो रहा है कि सकर्मक क्रिया में कर्म होता है तथा क्रिया के फल का प्रभाव कर्म पर पड़ता है। दूसरी जो हमारी क्रिया है अकर्मक क्रिया। अकर्मक क्रिया में कर्म नहीं होता तथा क्रिया के फल का प्रभाव कर्ता पर पड़ता है। सकर्मक में तो कर्म पर पड़ रहा है और अकर्मक में कर्ता पर पड़ रहा है। सकर्मक क्रिया में क्या प्रश्न का उत्तर मिल जाता है, जबकि अकर्मक क्रिया में क्या प्रश्न का उत्तर नहीं मिलता। अकर्मक क्रिया में कौन प्रश्न का उत्तर मिलता है? जैसे मैंने नीचे दो वाक्य लिखे हुए हैं। पहला वाक्य है मोहन सोता है, ये अकर्मक क्रिया है क्योंकि इसमें कर्म नहीं दिया हुआ है और साथ ही इसमें क्या प्रश्न का उत्तर नहीं मिल रहा है, बल्कि इसमें कौन प्रश्न का उत्तर मिल रहा है, इसीलिए इस वाक्य में अकर्मक क्रिया है। इसी प्रकार से एक दूसरा वाक्य और मैंने नीचे लिखा हुआ है, मोहन पुस्तक पढ़ता है, इसमें सकर्मक क्रिया है क्योंकि इसमें कर्म दिया हुआ है पुस्तक पढ़ना, पुस्तक पढ़ना, पुस्तक इसमें कर्म है, इसीलिए इसमें सकर्मक क्रिया है। और साथ ही यदि हम इस प्रकार का प्रश्न करते हैं कि मोहन क्या पढ़ता है, तो हमें तत्काल उत्तर मिलता है कि मोहन पुस्तक पढ़ता है। प्रश्न नंबर तीन है, सार्वनामिक विशेषण की परिभाषा उदाहरण सहित समझाइए। इसका उत्तर इस प्रकार से है, संज्ञा की विशेषता बताने वाले सर्वनाम शब्द सार्वनामिक विशेषण कहलाते हैं। जैसे यह घर इसी व्यक्ति का है। एक और वाक्य है, ये छात्राएं इसी विद्यालय की हैं। देखिए इसमें जो संज्ञा शब्द है घर, घर की विशेषता बताई जा रही है और यह यह सर्वनाम शब्द है। इसी प्रकार से मैंने आपको अभी समझाया कि संज्ञा की विशेषता बताने वाले सर्वनाम शब्द, तो संज्ञा शब्द घर है और इसकी जो विशेषता बता रहे हैं सर्वनाम शब्द है यह है, तो संज्ञा की जो विशेषता बताने वाले सर्वनाम शब्द है वही सार्वनामिक विशेषण कहलाते हैं। इस प्रकार से हमारा जो दूसरा वाक्य है, ये छात्राएं इसी विद्यालय की है, इसमें भी छात्राएं जो संज्ञा शब्द है उसकी जो सर्वनाम शब्द है वह विशेषता बता रहा है, तो ये हुआ सार्वनामिक विशेषण। प्रश्न नंबर चार, विकारी और अविकारी पदों में अंतर स्पष्ट कीजिए। इसका उत्तर इस प्रकार से है, विकारी पद वे पद होते हैं जिनका रूप, लिंग, वचन, कारक तथा काल के अनुसार प्रयोग किए जाने पर बदल जाते हैं। जो शब्द, जो पद या शब्द रूप, लिंग, वचन, कारक और काल के अनुसार प्रयोग किए जाने पर बदल जाते हैं वे विकारी पद कहलाते हैं। विकारी पद चार प्रकार के होते हैं। पहला है संज्ञा, दूसरा है सर्वनाम, तीसरा है विशेषण, चौथा है क्रिया। मैं सभी विद्यार्थियों से कहना चाहूंगी कि मैंने विकारी पदों में जो संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, इन सब से संबंधित एक विस्तृत वीडियो मैं पहले बना चुकी हूँ। स्क्रीन पर चल रहे आप आई के बटन को क्लिक करके मेरे उस वीडियो का लाभ उठा सकते हैं। इसके बाद है अविकारी पद। अविकारी पद वे होते हैं जिन पर लिंग, वचन, कारक तथा काल का कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता। अविकारी पद भी चार प्रकार के होते हैं। पहला है क्रिया विशेषण, दूसरा है समुच्चय बोधक, तीसरा है संबंध बोधक, चौथा है विस्मयादि बोधक अव्यय। अव्यय अविकारी पदों को अव्यय भी कहा जाता है।
प्रश्न नंबर पांच है, प्रेरणार्थक क्रिया किसे कहते हैं? इसका उत्तर इस प्रकार से है, वह क्रिया जिसमें कर्ता स्वयं कार्य न करके किसी दूसरे को कार्य करने की प्रेरणा देता है, अर्थात स्वयं कार्य न करके किसी अन्य से, किसी दूसरे व्यक्ति से कार्य करवाता है तो उसे प्रेरणार्थक क्रिया कहते हैं। इसका उदाहरण इस प्रकार से है, मोहन अपना पत्र अपने मित्र से लिखवाता है। प्रेरणार्थक क्रिया की एक पहचान ये है कि इसमें इस प्रकार के शब्द आते हैं, जैसे लिखवाना, पढ़वाना, करवाना, दिलवाना। ये सभी शब्द प्रेरणार्थक क्रियाओं से संबंधित हैं। आपके पेपर में पद परिचय से संबंधित प्रश्न कुछ इस प्रकार से भी पूछे जाएंगे, जैसे प्रश्न नंबर छह, गिरीश तेज दौड़ता है, इस वाक्य में क्रिया विशेषण का पद परिचय दीजिए। इसमें हमें बताना है कि क्रिया विशेषण शब्द कौन सा है और क्रिया विशेषण का कौन सा भेद है। इसमें जो शब्द है तेज, इसमें रीतिवाचक क्रिया विशेषण है और दौड़ता है ये क्रिया की रीति बता रहा है। प्रश्न नंबर सात, आपकी परीक्षा में इस प्रकार से भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं। दिए गए वाक्य में रेखांकित शब्द का पद परिचय दीजिए। एक वाक्य दिया रहेगा, जैसे मैंने लिखा है एक वाक्य, शिक्षक ने छात्र से नकल करवाई। इसके नीचे अंडरलाइन रहेगी और उस शब्द का ही आपको पद परिचय देना है। जैसे इसमें करवाई, इस शब्द के नीचे अंडरलाइन है तो इसका पद परिचय इस प्रकार से है, शिक्षक ने छात्र से नकल करवाई। करवाई इसमें प्रेरणार्थक क्रिया है, क्योंकि शिक्षक स्वयं कार्य न करके छात्र से कार्य करवा रहा है, इसलिए प्रेरणार्थक क्रिया है और काल भूतकाल है। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर आठ, श्याम बाजार गया, इस वाक्य का पद परिचय दीजिए। इसमें दो रेखांकित शब्द हैं, दोनों रेखांकित शब्दों का पद परिचय देना है। पहला शब्द है श्याम। श्याम इसमें व्यक्तिवाचक संज्ञा है और साथ ही एक वचन है। इसके बाद गया, गया इसमें सकर्मक क्रिया है क्योंकि इसमें कर्म दिया हुआ है, बाजार जाना। इसी प्रकार से एक वचन है। अब है प्रश्न नंबर नौ, निम्नलिखित वाक्य में रेखांकित शब्द की पद व्याख्या कीजिए।
वाक्य इस प्रकार से है, मेरे मित्र ने भिखारी को थोड़ा भोजन दिया। इसमें हमें रेखांकित शब्द थोड़ा का पद परिचय देना है। थोड़ा, इसमें थोड़ा पुल्लिंग है, साथ ही परिमाणवाचक विशेषण है। जब मैंने विशेषण के टॉपिक समझाए थे, उसमें अच्छी तरह से मैंने समझाया है विशेषण की परिभाषा, साथ ही विशेषण के प्रकार। तो परिमाणवाचक विशेषण का एक प्रकार है, जिसमें किसी वस्तु की नाप तोल या मात्रा बताई जाती है, वह परिमाणवाचक विशेषण होता है। प्रश्न नंबर दस, वह अच्छा पढ़ता था, किंतु प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण नहीं हुआ। इस वाक्य में समुच्चय बोधक अव्यय है। इस वाक्य में बताना है समुच्चय बोधक अव्यय शब्द कौन सा है। इसका उत्तर है किंतु। समुच्चय बोधक अव्यय, इसके बारे में भी मैं आपको समझा चुकी हूँ। समुच्चय बोधक अव्यय वह होता है जो दो वाक्यों को आपस में जोड़ता है। प्रश्न नंबर ग्यारह, मेरे पिताजी पाँच किलो चीनी लाए। इस वाक्य में कौन सा विशेषण प्रयुक्त हुआ है? इसका उत्तर है, इस वाक्य में परिमाणवाचक विशेषण प्रयुक्त हुआ है। इसके विषय में मैंने आपको अभी बताया था कि किसी वस्तु की नाप तोल और मात्रा से संबंधित विशेषण परिमाणवाचक विशेषण होता है, जो कि विशेषण का ही एक प्रकार है। प्रश्न नंबर बारह, मेरे घर के आगे सड़क है। इस वाक्य में कौन सा अव्यय है? अव्यय यानी अविकारी शब्द। इसका उत्तर है, इसमें संबंध बोधक अव्यय है। घर संज्ञा का संबंध आगे के शब्दों से बताया जा रहा है। घर का संबंध आगे के शब्दों से बताया जा रहा है कि घर के आगे सड़क है, इसीलिए यहाँ पर संबंध बोधक अव्यय है। प्रश्न नंबर तेरह, वह बहुत सुंदर है। इस वाक्य में रेखांकित शब्द का पद परिचय दीजिए। इसमें रेखांकित शब्द है बहुत। बहुत प्रविशेषण शब्द है, क्योंकि सुंदर विशेषण की विशेषता बता रहा है। सुंदर एक विशेषण शब्द है और उसकी विशेषता बहुत के माध्यम से बताई जा रही है और बहुत प्रविशेषण शब्द है। अब प्रविशेषण क्या होता है, इसकी परिभाषा मैंने नीचे दी हुई है। विशेषण शब्दों की भी विशेषता बताने वाले शब्दों को प्रविशेषण कहते हैं। प्रश्न नंबर चौदह, कोई बालक आ रहा है। इस वाक्य में रेखांकित शब्द का पद परिचय दीजिए।
इस वाक्य में रेखांकित शब्द है कोई और हमें कोई का पद परिचय देना है। तो कोई अनिश्चयवाचक सर्वनाम है, एक वचन है और पुल्लिंग है। अनिश्चयवाचक सर्वनाम कैसे है? क्योंकि इस वाक्य में यह निश्चित नहीं है कि कौन आ रहा है। और जब मैंने सर्वनाम के प्रकार पढ़ाए थे तो उस समय बताया था सर्वनाम के प्रकार के विषय में, तो उसमें से ही ये एक प्रकार है अनिश्चयवाचक सर्वनाम। इसकी परिभाषा भी मैं आपको बता देती हूँ। जिस सर्वनाम में किसी व्यक्ति वस्तु का निश्चित ज्ञान ना हो, वे सर्वनाम अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। इस वाक्य में कोई आ रहा है, कोई बालक आ रहा है, तो हमें इसमें व्यक्ति या वस्तु का निश्चित ज्ञान नहीं है किसी व्यक्ति का कि कौन आ रहा है, इसीलिए यहाँ पर अनिश्चयवाचक सर्वनाम है। आपके पेपर में पारिभाषिक शब्दावली से भी कुछ शब्द पूछे जाएंगे, तो मैं आपके लिए कुछ पारिभाषिक शब्दावली के भी शब्द लेकर आई हूँ जो इस प्रकार से हैं। पहला शब्द है एब्स्ट्रैक्ट। एब्स्ट्रैक्ट जिसका मतलब होता है सार। दूसरा शब्द है ऑक्शन। ऑक्शन का मतलब होता है नीलामी। अलॉटमेंट, अलॉटमेंट का मतलब है आवंटन। एफिडेविट, इस शब्द का अर्थ है शपथ पत्र। अप्रूवल, इसका अर्थ है अनुमोदन। एसेट्स, इसका मतलब है परिसंपत्ति। अगला शब्द है ऑडिट, इसका मतलब है लेखा परीक्षा। एडोप्टी, इसका मतलब है दत्तक। अलाउंस, इसका मतलब है भत्ता। बैकलॉग, इसका मतलब है पिछला बकाया। अगला शब्द है बैलेट। बैलेट का मतलब है मतपत्र। बिलिंगुअल, बिलिंगुअल का मतलब है द्विभाषी। ब्राइब, इसका मतलब है रिश्वत। ब्रीफ, इसका मतलब है संक्षिप्त। ब्रॉडकास्ट, ब्रॉडकास्ट का मतलब है प्रसारण। ब्यूरोक्रेसी, ब्यूरोक्रेसी का मतलब है नौकरशाही। कैडर, कैडर का मतलब है संवर्ग। कैजुअल, कैजुअल का मतलब है आकस्मिक। सेंसस, सेंसस का मतलब है जनगणना। कॉम्पिटेंसी, कॉम्पिटेंसी का मतलब है सक्षमता। सर्क्यूलर, सर्क्यूलर का मतलब है परिपत्र। कंडक्ट, कंडक्ट का मतलब है आचरण। काउंसिल, काउंसिल का मतलब है परिषद। क्रेडिट, क्रेडिट का मतलब है साख या ऋण। दो अर्थ हैं इसके। कस्टम, कस्टम का मतलब है सीमा शुल्क। डेडलाइन, डेडलाइन का मतलब है समय सीमा। डिफेंस, डिफेंस का मतलब है रक्षा। डेमोक्रेसी, डेमोक्रेसी का मतलब है लोकतंत्र। डिसऑर्डर, डिसऑर्डर का मतलब है अव्यवस्था। डिस्पोजल, डिस्पोजल का मतलब है निपटान। डिटो, डिटो का मतलब है यथोपरि। ड्राफ्ट, ड्राफ्ट का मतलब है मसौदा।
इवेल्युएशन, इवेल्युएशन का मतलब है मूल्यांकन। एविडेंस, एविडेंस का मतलब है साक्ष्य। फेस वैल्यू, फेस वैल्यू का मतलब है अंकित मूल्य। फीडबैक, फीडबैक का मतलब है प्रतिपुष्टि। गजेटेड, गजेटेड का मतलब है राजपत्रित। होमेज, होमेज का मतलब है श्रद्धांजलि। इमिग्रांट, इमिग्रांट का मतलब है अप्रवासी। इलीगल, इलीगल का मतलब है अवैध। ज्यूडिशियल, ज्यूडिशियल का मतलब है न्यायिक। जस्टिस, जस्टिस का मतलब है न्याय। लैंडमार्क, लैंडमार्क का मतलब है सीमा चिन्ह। लेजिस्लेटिव, लेजिस्लेटिव का मतलब है विधायी। मेंटेनेंस, मेंटेनेंस का मतलब है अनुरक्षण। मैंडेट, मैंडेट का मतलब है अधिदेश। मैनिफेस्टो, मैनिफेस्टो का मतलब है घोषणा पत्र। मेमो, मेमो का मतलब है ज्ञापन। मोशन, मोशन का मतलब है प्रस्ताव। नोटिफिकेशन, नोटिफिकेशन का मतलब है अधिसूचना। पोर्टफोलियो, पोर्टफोलियो का मतलब है विभाग। प्रोटोकॉल, प्रोटोकॉल का मतलब है नवाचार। पैनल, पैनल का मतलब है नामिका। कोरम, कोरम का मतलब है गणपूर्ति। रिकवरी, रिकवरी का मतलब है वसूली। रिमाइंडर, रिमाइंडर का मतलब है अनुस्मारक। रोटेशन, रोटेशन का मतलब है चक्रानुक्रम। समरी, समरी का मतलब है सार। सबमिट, सबमिट का मतलब है शिखर। सिंबल, सिंबल का मतलब है प्रतीक। टेक ओवर, टेक ओवर का मतलब है कार्यभार लेना। टेंडर, टेंडर का मतलब है निविदा। ट्रेजरी, ट्रेजरी का मतलब है कोष या खजाना। ट्राइब, ट्राइब का मतलब है जनजाति। अल्टीमेट, अल्टीमेट का मतलब है अंतिम। अर्बन, अर्बन का मतलब है नगरी। वैलिड, वैलिड का मतलब है मान्य, कानूनी रूप से मान्य। वैल्यूएशन, वैल्यूएशन का मतलब है मूल्यांकन। वेरिफिकेशन, वेरिफिकेशन का मतलब है सत्यापन। वोकेशनल, वोकेशनल का मतलब है व्यावसायिक। वेलफेयर, वेलफेयर का मतलब है कल्याण। यील्ड, यील्ड का मतलब है पैदावार। जेनिथ, जेनिथ का मतलब है चरम सीमा। जोनल, जोनल का मतलब है आंचलिक। प्रिय विद्यार्थियों, आज का हिंदी व्याकरण से संबंधित ये टॉपिक यहीं पर समाप्त होता है। आज का ये टॉपिक आप लोगों को पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए। साथ ही आपके जो फ्रेंड्स हैं जो आपकी तरह परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उनके साथ इसे शेयर कीजिए। और जो नए स्टूडेंट्स हैं उन सभी से मैं कहना चाहूँगी कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद।